नमस्ते नमस्ते दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग PURINES और PYRIMIDINE के स्ट्रक्चर्स को देखने वाले हैं, साथ ही हम लोग इनके जैसे ड्रग्स को भी देखने वाले हैं। तो चलिए Purine का स्ट्रक्चर देखते हैं। तो इसका नाम छोटा है लेकिन इसका स्ट्रक्चर थोड़ा बड़ा है। दूसरी बात, Purine के अंदर ही pyrimidine रिंग छुपी हुई है। तो pyrimidine, Purine जो बनते हैं वो pyrimidine रिंग प्लस हमारी इमिडाजोल रिंग, इन दोनों मिलके हमारा ये Purine बनता है। तो इस Purine का नंबरिंग थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसका नंबरिंग स्टार्ट कहाँ से होगा, हम टॉप कार्बन से करेंगे, नाइट्रोजन से करेंगे, तो ये बहुत से बार क्वेश्चन होता है, तो इसको आ, देख लेते हैं। तो नंबर वन आपका ये नाइट्रोजन होगा, नंबर टू आपका ये कार्बन, नंबर थ्री ये नंबर फोर, ये नंबर फाइव, नंबर सिक्स। मतलब हमने पहले रिंग को पूरा नंबरिंग दिया हुआ है एंटी क्लॉकवाइज। अब हम सेकंड रिंग को आगे वाले नंबर देने वाले हैं लेकिन क्लॉकवाइज। तो नंबर सेवन नंबर का ये नाइट्रोजन होगा, ये नंबर एट और ये नंबर नाइन। तो इस नंबरिंग को ध्यान में रखना है। Purine की अगर हम बेसिस की बात करते हैं तो यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट बेसिस हैं, Adenine और Guanine. तो Adenine का स्ट्रक्चर हम देखेंगे तो ये इस तरह होता है। अभी Purine बेस, ये Purine का मॉलिक्यूल और ये Adenine, इन दोनों के स्ट्रक्चर में एक छोटा सा डिफरेंस है, वो है अमीनो ग्रुप में। मतलब Purine के अंदर अंदर अगर हम लोग सिक्स्थ पोजीशन पे अमीनो ग्रुप लगाते हैं तो हमारा Adenine बनता है। तो आज से हम लोग क्या बोलेंगे, आज से हम लोग Adenine मतलब ही ऐड अमाइन होता है। तो add amine is a adenine. तो हमें सिक्स पोजीशन पे अमीनो ग्रुप को ऐड कर देना है। चलिए हम Adenine से Guanine को देखने वाले हैं। Adenine और Guanine फर्क क्या होता है। अब मैं सिक्स नंबर का N H two group second number पे शिफ्ट कर रहा हूँ। जैसे मैं शिफ्ट करता हूँ तो इस तरह बनेगा, और जैसे जैसे शिफ्ट करता हूँ तो ऊपर के कार्बन को गुस्सा आता है, तो उसको भी हमें एक आधा ग्रुप देना पड़ेगा। तो हम लोग यहाँ पे उसको हाइड्रोक्सी ग्रुप देने वाले हैं। जैसे हम लोग उसको हाइड्रोक्सी ग्रुप दे देते हैं तो हमारा सेकेंड स्ट्रक्चर बनता है जिसका नाम है Guanine. तो ध्यान में इतने रखेंगे हम लोग, Adenine का ग्रुप नीचे लेके आ गए और उस कार्बन को गुस्सा आया, उसको हमने एक हाइड्रोक्सी ग्रुप दे दिया तो हमारा Guanine बन गया। अब कभी कंफ्यूजन होता है कि एन एच टू ऊपर है कि नीचे है, उसको सॉल्व कर देते हैं हम लोग। तो बहुत से बार हमारे पास ये जो Guanine होता है ये इस तरह Guanine का आना चाहिए, मतलब ये, ये जो रिंग है, इतना जो मॉलिक्यूल होता है इसको हम लोग ग्वानिडिनो बोलते हैं।
मतलब एक कार्बन के ऊपर तीन नाइट्रोजन लगे हुए हैं, that is called as guanidino. So this is a guanidino. ये आपका ग्वानिडिनो होता है, ये आपका कार्बन और ये कार्बन सेम है। यहाँ पे नाइट्रोजन, इधर एक नाइट्रोजन, इधर एक नाइट्रोजन, तीन नाइट्रोजन, इसके ऊपर इसको हम लोग ग्वानिडिनो बोलते हैं। बहुत से बार आप डायबिटिक के केस में बायगोनाइड्स ड्रग देखते हैं। बायगोनाइड्स मतलब इसमें दो ग्वानिडिनो मॉलिक्यूल होते हैं, तो आपका कंफ्यूजन नहीं होगा। Guanine में ग्वानिडिनो ग्रुप बनना चाहिए रिंग के अंदर। So this is about purines. इसके स्ट्रक्चर की बात करते हैं हम लोग, तो Purine को हम लोग इस तरह भी लिख सकते हैं। तो ये स्ट्रक्चर और ये स्ट्रक्चर सेम है, इसमें हमने वहाँ पे बॉन्ड निकाल के हाइड्रोजन से वैलेंसी सेटिस्फाई की है। तो चलिए अब हम थोड़ा सा देखते हैं, हम, हमें इस Purine के ऊपर ऑक्सीजन लगाना है, तो हम ऑक्सीजन लगाना है in the form of keto group. तो हम कहाँ कहाँ लगा सकते हैं? हम लोग तीन जगह पे लगा सकते हैं। ये अब हमारी इस सेकंड नंबर की पोजीशन, ये हमारी सिक्स नंबर की पोजीशन और ये हमारी एट नंबर की पोजीशन। तो हम यहाँ पे तीन जगह पे oxygen that is keto group लगा सकते हैं। ऐसा करने के बाद मतलब हम सभी कॉर्नर्स को, जितने भी कॉर्नर अवेलेबल हैं जहाँ पे हम लोग सीओ ग्रुप लगाएंगे तो हमारा uric acid बनता है। तो ये it is an metabolite of the, we can say metabolite of the various cycles. तो ये हमारा uric acid बन गया। दूसरा जो इम्पोर्टेंट ड्रग है या मॉलिक्यूल है, बायोमोलिक्यूल है, वो है हमारा Xanthine. तो Xanthine और uric acid में फ़र्क इतना ही है कि Xanthine में दो कीटो ग्रुप है। One keto group is present at six position and second one is at the second position. मतलब ही एट्थ पोजीशन का सीओ ग्रुप इसमें नहीं है। इतना ही ध्यान में रखना है। uric acid में सभी कॉर्नर्स के ऊपर सीओ ग्रुप अवेलेबल है और Xanthine में, Xanthine में एट नंबर का सीओ ग्रुप अब्सेंट है। अब Xanthine को ध्यान में रखना इसलिए है क्योंकि इससे कई सारे हमारे ड्रग बनते हैं, तो हम उसको देखने वाले हैं। तो ये जो ड्रग्स बन रहे हैं, जहाँ पे हम लोग हमारा जहाँ जहाँ पर हमारा एन एच ग्रुप है, तीन जगह पे, तीन जगह पे हमारा एन एच ग्रुप है, चारों में से तीन जगह पे जो एन एच ग्रुप है वहाँ पे हम सब्स्टिट्यूशन करने वाले हैं। पहला नंबर वन नाइट्रोजन, दूसरा नंबर थर्ड नाइट्रोजन और तीसरा नंबर सेवन पोजीशन। तो ये तीन पोजीशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, number one, number three and number seven, जहाँ पे हम लोग आ, कुछ मिथिल ग्रुप लगा के सब्स्टिट्यूशन करने वाले हैं हाइड्रोजन का, तो हमारे कुछ नए मॉलिक्यूल्स बनने वाले हैं। सबसे पहले बनता है हमारा ये वाला, जहाँ पे हमने क्या किया है, तीनों पोजीशन के हाइड्रोजन को हटा के मिथाइल ग्रुप लगा दिया है, तो हमारा बनता है one three seven tri methyl xanthine. अब ये जो नाम आपको नया लग रहा होगा, लेकिन ये बहुत ही कॉमन सब्सटेंस है, बहुत ही कॉमन मॉलिक्यूल है, बहुत ही कॉमन ड्रग है जो हम काफ़ी बार पीते हैं, जिसका नाम आता है वो है caffeine. Okay, so caffeine is nothing but it is a one three seven tri methyl xanthine. दूसरी बात देखते हैं हम लोग, तो हमारे पास और दो ड्रग हैं जहाँ पे हमने क्या किया, जहाँ पे हमने पहली पोजीशन और थर्ड पोजीशन पे मिथिल लगा दिया। ओके, तो यहाँ पे हम उसको बोलेंगे वन थ्री डाइमिथाइल झांथिन, जिसका नाम होता है थियोफाइलिन। मतलब यहाँ पे मिथाइल ग्रुप नहीं है, वन और थर्ड पोजीशन पे है, तो उसको हम बोलते हैं वन थ्री डाइमिथाइल ज़ैंथिन, जिसका कॉमन नेम होता है थियोफाइलिन। नेक्स्ट बनता है वन पोजीशन पे मिथाइल ग्रुप नहीं है और सेवन पोजीशन पे अवेलेबल है, तो उसको बोलेंगे थ्री सेवन डाइमिथिल ज़ैंथिन, इसको बोलते हैं हम लोग Theobromine. बहुत से बार प्रॉब्लम इसमें कंफ्यूजन होता है कि one three, one three dimethyl वाला थियोफाइलिन है या Theobromine है, तो ये कंफ्यूजन नहीं होना, इसके लिए हम लोग सिंपल सा ट्रिक यूज करेंगे। अभी हमें वन, वन थ्री और सेवन इस तरह लिखना है। जब हम थियोफाइलिन लिखेंगे तो यहाँ पे पी आ रहा है, ये जो पी आपको दिखाया हुआ है ब्लैक में, तो आप इसके ऊपर जस्ट पी लिखिए। तो पी लिखने के बाद जो अंडे में वन और थ्री आ रहा है यहाँ पे, इसका मतलब ये वन थ्री डायमिथिल ज़ैंथिन है, सिंपल सा होगा। अगर Theobromine होगा तो आप उस वन, वन थ्री सेवन पे आपको बी लिखना है, तो जो अंडे में क्या आ रहा है, अंडे में थ्री और सेवन आ रहा है, तो ये हमारा Theobromine होगा। तो इस सिंपल सी ट्रिक को यूज करके हम इसको याद कर सकते हैं। तो वन थ्री सेवन लिखना है, पी थियोफाइलिन के लिए पी लिखना है, आपके अंडे में वन और थ्री आएगा, Theobromine के लिए अंडे में थ्री और सेवन आएगा। तो ये इजी तरीका है, हम इसको आसानी से ध्यान में रख सकते हैं। ओके, तो और एक चीज़ बात, और एक चीज़ ऐसी है कि दोनों भी केस में थर्ड पोजीशन पे मिथिल ग्रुप है, दोनों भी केसेस में थर्ड पोजीशन पे मिथिल ग्रुप है और वन और सेवन का फर्क है। तो थियोफाइलिन में सेवन पोजीशन पे नहीं है, तो Theobromine में फर्स्ट पोजीशन पे मिथाइल ग्रुप नहीं है। तो ये हुए हमारे कुछ स्ट्रक्चर। उसके बाद इसके आ, प्यू, PURINES के रिलेटेड स्ट्रक्चर जो है Adenine और Guanine के रिलेटेड, तो आपका सबसे पहला आता है सिक्स मरकैप्टो Purine. ये Purine है, Purine के इसमें आपको मरकैप्टो मतलब थायो होता है, एस एच ग्रुप बोलते हैं हम उसको, तो सिक्स पोजीशन पे आपको एस एच लगा देना है, तो आपका बनेगा सिक्स मरकैप्टो Purine, ये एंटी कैंसर ड्रग है। उसके बाद सिक्स थायोग्वानिन, Guanine सब जानते ही है, Guanine में हमने देखा है कि ऊपर ओ एच होता है और नीचे एन एच टू होता है, तो सिक्स थायोग्वानिन मतलब ओ एच को हटा के हमने थायो ग्रुप लगा दिया है, तो उसको हम बोलते हैं सिक्स थायोग्वानिन। और एलोप्यूरिनॉल, एलोप्यूरिनॉल के बारे में ये आपका एलोप्यूरिनॉल जो है आपका ये एंटी गाउट ड्रग है, जो Purine रिलेटेड जैसे दिखता है लेकिन Purine वाला नहीं है, इतना ही ध्यान में रखना है। यहाँ पे ये जो नाइट्रोजन होता है, ये नाइट्रोजन आपका यहाँ पर होता है, तो ये उसके जैसा है लेकिन सेम कंपाउंड या Purine बेस स्ट्रक्चर नहीं है। Next important thing is about pyrimidine. तो हमने अभी तक के PURINES के बारे में देखा है, तो PYRIMIDINE हमने ऑलरेडी देखा है कि ये PYRIMIDINE आपकी रिंग होती है, तो ध्यान में रखना है इसको कि PURINES का नाम छोटा है लेकिन स्ट्रक्चर बड़ा है, PYRIMIDINE का नाम बड़ा है लेकिन स्ट्रक्चर इसका छोटा है। इसमें पहली रिंग आती है, दूसरी रिंग इसमें नहीं होती है। हमने ऑलरेडी देखा है ये आपका Adenine है और ये दूसरा Guanine है। Adenine को हमने बोला है कि ऐड अमाइन करो तो Adenine बनेगा। Guanine में आपको क्या करना है, एन एच टू नीचे लेके आना है और ओ एच को ऊपर लगा देना है, तो ये बनता है आपका Guanine. ओके, अगर हम इन पोजीशन को रिवर्स कर देते हैं तो एक नया मॉलिक्यूल बनता है, इसका नाम होता है आइसोग्वानिन, मतलब एन एच टू ऊपर और ओ एच नीचे, तो उसको बोलते हैं हम लोग आइसोग्वानिन। चलिए PYRIMIDINE को ध्यान में रखने के लिए इसके तीन इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर को ध्यान में रखना है। वो है सी यू टी, आपको उसको कट बोलना है, कट, सी यू टी। ओके, सी मतलब आपका ये Cytosine होगा। Cytosine में आपको ये जो इसके पहले हमने स्ट्रक्चर बनाया है Guanine का, उसके पोजीशन को रिवर्स कर देना है, मतलब एन एच टू फिर से ऊपर और ओ एच नीचे, तो ये आपका बनता है Cytosine. सीक्वेंस में ध्यान में रखना है आप लोगों को, Cytosine में हमने पोजीशन को रिवर्स कर दिया। दूसरा यू, हाँ दूसरा जो यू वाला है उस यू में मतलब Uracil है, उसमें क्या करना है, उसमें फिर से दोनों को ओ एच ग्रुप दे देना है। ओके, और तीसरा जो है वो आपका Thiamine. जब मैं Thiamine बोलता हूँ तो मुझे मिथाइल जैसे लगना चाहिए और मुझे क्या करना है, मुझे फाइव पोजीशन पे मिथाइल ग्रुप लगा देना है, तो ये बनता है मेरा Thiamine. इसके स्ट्रक्चर देखते हैं हम लोग, तो ये हमारा, अ, स्ट्रक्चर है फ्लू, अ, Flucytosine. ओके, तो ये Cytosine और ये दोनों भी सेम है, जस्ट फाइव पोजीशन पे फ्लोरीन लगा है, तो ये हमारा बनता है Flucytosine, it is a anti fungal drug. दूसरा जो है वो है फाइव फ्लोरो Uracil, जिसमें हमने फाइव पोजीशन पे एक फ्लोरीन लगा दिया है Uracil में।
Thank you for watching this video. और अगर आपको ये चैनल यूज़फुल लग रहा है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में आपका कमेंट लिखिए। Thank you once again.